कि दोस्तों आज हम इस वीडियों बात करने वाले हैं एलेक्टिरिस्यान थियोरी का आंसर की के बारे में जिए दोस्तों यह फेपर आपका 31 जूलाई 29 को गुआ था मॉर्निंग में दियां दोस्तों आपका फेपर यह 31 जूलाई 29 को गुआ था फस्ट येर का दो यह पर रहे में कम स्क्राइब आपको 10-15 दिन लगेंगे उसके बाद ही आपको official की आपको मिल पाएगी तो इसी आशर की आपको देख लीजिए मिला लीजिए सारे अपने आशर को क्या क्या आपने ट्रिक लगाए है वीडियो स्टाट होने से पहले दोस्तों आपको बता दूँ मैं कि ट टेकनिकल रोबर का नाम बदल कर टेकनिकल एजुकेशन कर दिया गया है इस चैनल का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है टेकनिकल एजुकेशन कर दिया गया है तो चलिए वीडियो को शाट करते हैं और आपको बताते हैं सारे questions देखिए यह paper जो आपका है booklet series C का है कि क्या है बुखलेट सेरी C का है, तो अगर आपका B हो, A हो, तो आपको करना क्या होगा, उसमें आपको मिलाना होगा, यानि कि आप इसको पूरा पहले देख लिजे, किसका कौन सा आंसर होगा, उसके बाद आप अपने में टिक कर सकते हैं, असानी से, पहले इसको आप पूरा मिला लि होता है, बस आपका विकल्ब जो हो, बस आपका चेंज मिलेगा आपको, एलेक्टिसियन फरस्टियर का या पेपर, तो देखिए, यहां पर जो पहला कोश्चन इस प्रकार पूछा गया, इसमें है, भारत में विधूत किस अविर्ति पर प्रदान किया जाता है, देखिए, कितना होगा, अगर आपको पता होगा, थो देखिए, आपकार थीकल्प यापर आपका पतिलोध के लिए दिया, तीन और यह दो नरी करेंगा, थीच्ञा कंत में पूरा देखिए, देखने के बाद आप खुरी समझ जाएंगे, अपनेหม सिरीक क्रियर का इपर में किसका कौ अब आतने क्वेश्चन नमर ठड़ पर जो माईस्पकार पुछा कि फराड़े के दूसरे सिधान के अनुसार अलग-अलग तत्वों को जो भार के बराबर विदुमान उर्जा के प्रांगत हैं उनको विकासित के अनुपात होते हैं, समान अनुपातिक होते हैं अब आते हैं क्वेश्चन नमर पांच पर जो अमरा इस प्रकार है देखें इसमें दिया गया है क्लिट वाइरिंग में क्लिट को नियमित अंत्राल के एक दूसरे से दूरी पर दूर रखना चाहिए तो इसमें देखें 50 cm दिया है, 60 cm दिया है, 65 cm दिया है, 70 cm दिया है तो छाठमा का आपका हो जाएगा D वाला क्या हो जाएगा दोस्तों D वाला तीन मीटर के उंचर उंचा रखना चाहिए अब आते हैं क्वेश्चन नमर साथ में पर लिखा है कि कॉर्ड ग्रिफ या अंडर राइटर नॉट का उपयोग कि इसमें किया जाता है चार अपसन इसमें दिये गा है देखिए लैंप फोल्डर ट्रमिनल में सीलिंग रोज में पेंडेट के ट्रमिनल में या सभी तो साथ में का आपका आपसन हो जाएगा कौन सा अब आते हैं क्वेश्चन नमर नॉवा पर जो माइस पकार है पूछा है कि कार्बन और क्लैम का उपयोग समानता कहां किया जाता है देखिए चार अपसन दिया होंगे घरेलू प्रकास के लिए सड़क के प्रकास के लिए सीनेमा के लिए पोजेक्शन के लिए फोटोग्र लुमैन अब आते हैं क्योश्टव नमर ययारा पर लिखा एक फेचट टासफार्मर की तुलना में तीन प्रकास государ होता है तो यहारा प्र बारा के कैमियल के नूंसर किसी भी बंद लूप में आयार ड्रॉपस और इम एफ का बीज गणितिया योग्य होता है तो बारा का आपका हो जाएगा ये वाला सुनने होता है दोस्तों सुनने होता है अब आते हैं कोश्चन नमर तेरा पर जो मारेश प्रकार है पूछा गया है चेचीस ग्राउंड में अंत सकती किल कलपना की जाती है चारा आपको है सुनने सकारतमक नकरातमक इन में से कोई नहीं तो तेरामा का आपका आंसर हो जाएगा एवाला सुनने होता है अब आते हैं कोश्चन नमर 14 पर ये बुकलेट नमर सी है अगर आपका कोश्चन इधर उधर मिल ला हो तो पहले आप क्या करिए इस सारे प्रस्णों को आप दे से उधर से में होंगे अब आते हैं कोश्चन नमर 14 पर लिखा है एक सरकीट जिसमें 0.5 एंपियर करेंट दोड़ रहा है एक हज़ार सोरी 100 एंपियर के रेजिस्टेंस का परियोग की जायता जिसकी पावर रेटिंग क्या होनी चाहिए 14 का देखिए 50 वाट दिया है 200 वाट और 2800 बोल्ट का एक लैंप कितनी उर्जा खपत करेगा तो चार अप्सन इसमें दिये गए हैं 10 वाट 5 वाट 1 किलो वाट यानि कि इन में से कोई नहीं तो आपका अप्सन क्या होगा इसमें से 15 का हो जाएगा आपका C वाला कौन सा हो जाएगा C वाला 1 किलो वाट हावर अ 16 का आपका क्या हो जाएगा B वाला सही होगा अब आते हैं क्वेश्चन नमर 17 पर लिखा डेसी नेटवर के संबंद में अस्थांतरित की गई पावर अधिक्तम कब होती है चार आपसमें आपको दिख रहे होंगे तो 17 का हो जाएगा ये वाला RL is equal to RTH होता है अब आते हैं क्वेश्चन नमर 17 पर 18 है घरेलू संथापक में जोड़ा जाता है घरेलू संथापक में क्या जोड़ाता है स्रीज या फिर स्रीज पैरलर पैरलर स्रीज तो 18 का हो जागा आपका D पैरलर में ही हमेशा वायरिंग की जाती है घरेलू की अब आ आते हैं क्वेश्चन नमर 20 पर लिखा है तीन फेज सर्कीट के लिए पावर का क्या फार्मुला होता है तो वी डेजिस अमन इनडक्तिंस कॉल जिसका पति रोज 20 ओम है और रेजिस्टेंस 30 ओम है उनमें एक जाली जिसमें तीन फेज 400 बोल्ट साप्लाई कर जाती है तो करेंट तो फेज करेंट याद कीजिए देखें इसमें चाला अपसंदिया गया है एक कैस का आपका हो जाएगा कौन सा एवाला एवाला ही आपका सही होगा एक जाला दा समलो एक अब आते हैं क्वेश्चन नमबर 22 पर लिखा है आपका क्या होजाएगा डी वाला सही होगा अब आते हैं क्वेश्चन नमर 23 पर लिखा है अपर म्फ क्या होता है ऊत्य हूं क्या होगा बहुत ही स行ता होगा ऐसे ओका पंश हो जाता था ये हैं का एवाल अफसन सही होगा अब आतने qeUSion नमबर लिखा एंपार क्या होता है तो दोस्तों तो k इसमें चारा आपसुंगंज इसमें डशकार किया गया गाया 24 का 15 का पचीस का आपका देखें, चार पांच आप्शन दिया गया है, तो इसमें हो जाएगा आपका, ए वाला आपका आपका आप्शन सही होगा है, एनिलिंड्स, अब आते हैं क्वेश्चेन नमर, 26 पर लिखा है, केवल का सर्ज कितना होता है, तो इसमें देखें, 5 एंपियर, 20 एंपियर, 50 एंपियर और 100 एंपियर दिया गया है, तो 26 का आपका हो जाएगा, C वाला आप्शन सही है, 50 एंपियर, अब आते हैं, सोरी, 50 या पर ओम दिया है, अब आते हैं क्वेश्चेन नमर, 27 पर लिखा है, एक असमान भीतर के विदुद उर्जा, हंस्थानतित कर रसाइनिक, अब गठर में उत्पंद करने की प्रक्रिया को कहते हैं, देखें से में, इलक्ट्रोड सिल, इलक्ट्रो प्लेटिंग्स, या फिर इन में से कोई नहीं ते, 27 का आपका हो जाएगा, A वा अब आते हैं, question number 29 पर लिखा है, जब एक बल्फ के भीतर विदुद करेंट के हंस्थानतित किया जाता है, तो अन प्रकासित होते हैं, चार अपसन दिया गया, करेंट के विदुद प्रभाव, करेंट के नमकीले प्रभाव, चमकीले प्रभाव, अब आते हैं question No. 10 पर जो हमारा इस प्रकार है question No. 30 पर फिर में प्रकास को पर्यों से आर्थिंग के इन्सलेटिंग के थै देश त्रणाफम दीए गए है का आपका option C वाला सही होगा क्लिट्स अब आते हैं क्वेश्चन नमर 31 पर कोड़ बॉर्ड बॉक्स में लिंक की दर विकल बॉक्स प्रती होती है चार आपस्थ में दिये गए हैं 200-300-100-50 तो आपका हो जाएगा 31 का C 100 होते हैं 100 अब आता क्वेश्चन नमर 32 पर क्रोल वेल्डिंग या उप्योग की जा सकती है चार आपस्थ में दिये गए हैं तो आपका option हो जाएगा 32 का C वाला हेक मंक्स फ्रेम्स अब आते हैं क्वेश्चन नमर 33 पर लिखा है यदि हमारे पास दो 5 एंपियर और 100 वाट के सरकीट है तो जिसमें बिजिली की सरकीट का भार कितना होगा 33 का option जाएगा एवाला एवाला आपका सही होगा 200 अब आते हैं क्वेश्चन नमर 34 पर जो हमारा इस प्रकार है पुछा गया इसमें है LED के विशय में ड्राइबर क्या काम होता है चार आपस्थ में दिये गए हैं AC से DC बदलना DC से AC ब दोनों इसमें से कोई नहीं तो 34 का option हो जाएगा एवाला AC को DC में बदलना होता है अब आते हैं क्वेश्चन नमर 35 पर लिखा टास्फार्मर में कॉंसी वैंडिंग घुमाव में सब्सक्राइब जादा होती है तो चार आपस्थ में दिये गया है लो बोल्टेज सब्सक्राइब जाएगा आपका वी वाला हाई वोल्टेज वैंडिंग का घुमाव सब्सक्राइब होता है अब आते हैं क्वेश्चन नमर 36 पर लिखा एक पावर टास्फार्मर में तेल का उपियोग क्यों किया जाता है तो क्या होता है इसको ठंडा करने के लिए इसका उ आपको हैं तो 37 का आपका हो जाएगा कौन सा डी सुक्स्न पावडर अगनी सासम होता है अब आते हैं क्वेश्चन नमर 38 पर जो माइस पकार लिखा है कि विदूत आग पर कावू पाने के लिए केविल इस्थित आपको सूखे पावडर वाले अगनी आसम का पुरियोग कर साइड अगनियासम मज्जूद हो अब आते हैं क्वेश्चन नमर 49 पर लिखा प्रकास का मुख रेखा स्विच विंदू पर विफातन के उपयोग जाता है तो इस पर चालाव संदिये गए आपका हैं तो 29 का हो जाएगा आंसर नमर एक पॉइंट्स होता है यह वाला आपक 24 पर लिखा है नीचे दिये गई आकरिती के अनुसार इस ठील हैंड जिसमें छोटे नुखीले दांथ होते हैं नुखीले अकरिती के पदान कि उपयोग कि जाने वाले होते हैं तो इसके चालाव संदिया गया इसमें है मेटल वाइंड्स स्टील चॉक लाइन्स और तो 21 का होती है चाराव संस में दिया गया है तो 22 का अपका हो जाएगा डी वाला अफसन सही ए सभी इन सभी सो कटिंग टूल्स क्या होती है घिस जाती है अब आते हैं क्वेशन नंबर 23 पर समागरी जो अपने द्वारा अड़ों को बहाओ के अनुमती देती है चाराव संस में दि णाठाब अब आते हैं क्वेशन नुम्टे पर है 35 इंटरी के द diagram स्वेशन को से लिछ ना विडायाओ चेल्स कि अव्यों से पर लिखा है केवल में स्ट्रीम का उप्यों किया जाता है चाल आपसंट में दिया गया है आप लोगों को दिख रहा होगा आपसंट A B C और D तो 26 का आपका अंसर होगा सी वाला नमी का परवेश रोकने के लिए अब आते हैं क्वेश्चन नमर 27 पर ampere tip क्या होता है ampere tip क्या होता है तो 27 का हो जाएगा आपका D वाला वारनिस के वीन होता है अब आते हैं क्वेश्चन नमर 28 पर 110 ओम रेजिस्टेंस 5 बोल्ट की बैटरी के साथ जोड़ा जाता है तो सुरोत के करेंट का बहाओ ग्यान किजिए जब इसको आप हल करेंगे तो आप कांड़ता है इसका हो जाएगा डी वाला आप्सन सही 0.5 अब आते हैं क्वेश्चन नमर 29 पर नूडल्स 26 का परियोग समानता निधारित करते के लिए के जाता है बोल्टेज करेंट रजिस्टेंस पावर तो उन्चास का आपका हो जाएगा बी वाला आप्सन सही करेंट के लिए के जाता है अब आते हैं क्वेश्चन नमर 50 पर यह हमारा लास्ट प्रस्ण है चुम्बकी वस्तुआं कौन से सिधानत पर पारन करती है तो चार आप्सन में दिये गए हैं आप लोग देख रहे होंगे फ्राडे का सिधानत एंप्यर का सिधानत और मैडम क्यूरी का सिधानत जो आपसन होगा आपका डी वाला सही लाइक करिएगा और एक दूसरे को सेर करिएगा और ज्यादा ज्यादा कमेंट करिएगा थाइंक कूप फरवाचिंग दोस्तों और आप हमें बताईएगा कि आपका कितना अंसा इसमें सही मिल ला है मिलते हैं अगले वीडियों तो तक बाइबाए